Hello everyone, मैं हूं ममता, स्वागत है आप सबका एक बार फिर से Kalakari Hub पर।
और आज हम बना रहे हैं चटपटे क्रिस्पी स्ट्रीट स्टाइल mirchi ke pakode, जो बनाने में बहुत आसान है और खाने में बहुत ही टेस्टी, जिनको आप फटाफट से टी टाइम पे बना सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, बिना देर किए हुए चलते हैं आज की इस बढ़िया सी टेस्टी रेसिपी की तरफ।
अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ इसे एक लाइक ज़रूर करना, आगे शेयर ज़रूर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। चलते हैं वीडियो की तरफ।
mirchi ke pakode बनाने के लिए हमें इस टाइप की मिर्ची लेनी है। ये नॉर्मल वाली मिर्ची नहीं है जो डेली यूज़ में हम यूज़ करते हैं, वो बहुत ज़्यादा तीखी होती है। ये तो बहुत लाइट होती है, बहुत कम तीखी होती है, ऐसी ही हमें लेनी है। इससे भी ज़्यादा थोड़ी मोटी मिर्ची आती है, आप वो भी ले सकते हैं। अब हम एक मिर्ची लेंगे और उसमें चाकू से कट लगाएंगे एक तरफ ऊपर से लेके नीचे तक इस तरीके से। और फिर इसके अंदर जो ये बीज है ना, इनको हम थोड़ा सा निकाल देंगे। सारे निकालने की ज़रूरत नहीं, और आप बिल्कुल भी ना निकालें तो भी कोई बात नहीं है, बट मैंने थोड़े थोड़े से निकाल दिए थे, मुझे ज़्यादा लग रहे थे, तो अच्छा थोड़ा सा गैप भी मिल जाता है मसाला भरने के लिए, ऐसा हुआ। तो देखिए इस तरीके से थोड़ा थोड़ा निकाल दें आप तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। और इस तरीके से मैंने सारे सीड्स निकाल दिए हैं, मिर्ची को रेडी कर लिया, एक तरफ रखेंगे। अब मसाला बनाएंगे। एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर, एक बड़ा चम्मच चाट मसाला लिया, आधा छोटा चम्मच जीरा पाउडर, आधा छोटा चम्मच अमचूर पाउडर, आधा छोटा चम्मच नमक लिया है और वन फोर्थ टी स्पून मैंने काला नमक लिया है। और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इनमें से कुछ चीज़ें आप स्किप भी कर सकते हैं अगर आपके पास ना हो तो। मसाला रेडी हो गया है और अब इस तरीके से मिर्ची को लेंगे और इस तरीके से थोड़ा-थोड़ा मसाला हम सारी मिर्ची में भर लेंगे। इस तरीके से थोड़ा-थोड़ा ही भरें, बहुत ज़्यादा भरने की भी ज़रूरत नहीं है, हल्का हल्का सा मसाला ही बहुत होता है। लगभग वन फोर्थ टी स्पून मसाला बहुत रहेगा। ये देखिए इस तरीके से भर लें। सारी मिर्ची में मैंने मसाला भर लिया है। अब हम इसके लिए बनाएंगे बैटर जिससे ये पकोड़े बनेंगे। वन फोर्थ कप मैंने बेसन लिया है, आधा छोटा चम्मच मैंने नमक लिया है और वन फोर्थ टी स्पून इसमें हल्दी पाउडर और वन फोर्थ टी स्पून इसमें मैंने लाल मिर्ची पाउडर, आधा छोटा चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटा चम्मच जीरा पाउडर और आधा छोटा चम्मच कसूरी मेथी और वन फोर्थ टी स्पून मैंने हींग ली है और वन फोर्थ टी स्पून ही इसमें मैंने बेकिंग सोडा लिया है। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप क्वांटिटी का ज़रूर ध्यान रखें। और अभी हमने इसमें थोड़ा सा पानी मिलाया, ये वन फोर्थ कप पानी है, उसमें से थोड़ा सा मिलाया है हमने अभी। उसको अच्छे से मिक्स करेंगे बढ़िया से। एक साथ आप पानी ना डालें वरना बैटर में लम्प्स पड़ जाते हैं। अब हमने आधा कप पानी और जो बचा था वन फोर्थ कप में से वो भी डाल दिया। और ये देखिए इस टाइप का हमें बैटर बनाना है। अच्छे से आप विस्क की हेल्प से बना लें, बहुत बढ़िया रहेगा। आपको मैं ये मिर्ची को इसमें डिप करके दिखाती हूँ कि हमें कैसा बैटर बनाना है। ये देखिए इस तरीके का हमें बैटर बनाना है, बस मिर्ची कोट हो जाए थोड़ा सा इस टाइप से।
चलिए अब चलते हैं गैस की तरफ। हमने ऑयल को अच्छे से गर्म कर लिया है बढ़िया से। उसके लिए हमने थोड़ा सा बैटर डाल के देखा है, देखा है कि कितना गर्म है। ये बिल्कुल बढ़िया से गर्म है, इसको हम निकाल देते हैं और बिल्कुल रेडी है हमारा तेल पकौड़े के लिए। हमने मिर्ची को बैटर में डिप किया और फटाक से इसमें डाल दिया। आपको ऐसे वेट नहीं करना है कि पूरा बैटर निकल जाए, और कुछ सेकंड रुक के एक मिर्ची डालें और कुछ सेकंड रुकें और फिर दूसरी मिर्ची डालें, वरना एक साथ एक साथ डालेंगे तो ये इनका थोड़ा चिपकने का डर रहता है। तो बस डालें, दो तीन सेकंड ऐसे रुकें और फिर दूसरी डाल दें। और मिर्ची के डालने के बाद आप गैस का फ्लेम मीडियम कर दें, हाई ना रखें, या बीच-बीच में आप ज़्यादा थोड़ा लगे ज़्यादा गर्म है तो आप लो कर सकते हैं। वैसे लो ज़्यादा नहीं रखना है, मीडियम रखना है ऑयल को। लेकिन जब आप डालें इनको तब गैस का फ्लेम आप हाई रखें और ऑयल अच्छे से गर्म होना चाहिए। बस हम इसको पलट देंगे। एक तरफ से हमने इसको फ्राई कर लिया है। देखिए कितनी बढ़िया क्रिस्पी हुई है और फूल कर मोटी हो जाएंगी ये आपकी। जब आप मिर्ची डालेंगे ना इसमें तो जैसे जैसे ये फ्राई होंगे ना तो एकदम मोटी मोटी हो जाएंगी। ये देखिए कितना बड़ा साइज़ हो गया है एकदम फूल के। बस ऐसा ही हमें फ्राई करना है। और आपको ज़्यादा ब्राउन करना है तो आप थोड़ा सा ब्राउन ज़्यादा कर सकते हैं, बट मीडियम टाइप का ही रखें। अब दूसरा बैच भी हम इसी तरीके से फ्राई कर लेंगे। फटाफट से बैटर में डिप करके डालें और कुछ कुछ सेकंड रुक के डालें और एक तरफ से जब फ्राई हो जाए तो पलट दें। और इसी तरीके से हम बैचेज़ में इनको फ्राई कर लेंगे और बहुत ही बढ़िया क्रिस्पी बनेंगे एकदम आपकी ये मिर्ची के पकौड़े, एकदम स्ट्रीट वाले। और ये लीजिए, इसी तरीके से हमने सारे मिर्ची के पकौड़ों को हमने फ्राई कर लिया। बहुत ही बढ़िया बने, एकदम क्रिस्पी, एकदम अंदर का जो मसाला है ना उससे एकदम टैंगी फ्लेवर आता है। आपको ना इसके साथ किसी चटनी की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बस ज़्यादा से ज़्यादा आप सॉस के साथ इसको खा सकते हैं, क्योंकि इसके अंदर जो हमने मसाला फिल किया है उससे ना बहुत ही टैंगी फ्लेवर आता है, बहुत ही टेस्टी बनती हैं। आप ज़रूर ट्राई करके देखना, सबको बहुत पसंद आएंगे। और देखा बनाने में कितना आसान है, फटाफट से बन जाता है, बिल्कुल भी ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। आप टी टाइम पे इनको कभी भी बनाकर रेडी कर सकते हैं और चाय के साथ इस चटपटे क्रिस्पी नाश्ते को बनाकर आप इनको एंजॉय कर सकते हैं। बहुत ही बढ़िया लगते हैं, सबको बहुत पसंद आने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, आप भी इनको ज़रूर बनाइएगा और फीडबैक मुझे ज़रूर दीजिएगा। कमेंट बॉक्स में बताना कि आपके ये मिर्ची के पकौड़े कैसे बने और सबको कैसे लगे। और अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक और शेयर ज़रूर कर देना। और भी नई नई रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करना ताकि आपसे कोई भी वीडियो मिस ना हो। Thanks for watching.